यह मामला बरबीघा प्रखंड मुख्यालय के कार्यालय में आयोजित दिव्यांग शिविर का है। शिविर का आयोजन मंगलवार को किया गया। इसका आयोजन समाज कल्याण विभाग के निर्देशानुसार जिलाधिकारी के आदेश किया गया। शिविर में दिव्यांगों के लिए दिव्यांगत जांच, यूडीआईडी कार्ड बनाने, दिव्यांगों का निबंधन करने के लिए लगाया गया। बरबीघा में आयोजित दिव्यांग सशक्तिकरण कोषांग के इस शिविर में दिव्यांगों के साथ संवेदना नहीं दिखी। शिविर का आयोजन प्रखंड कार्यालय के पहले तल्ले पर किया गया। ऐसे में दोनों पैर से दिव्यांग को शिविर में पहुंचने में काफी मशक्कत करनी पड़ी। वहीं इस शिविर में बरबीघा के डुमरी गांव निवासी नंदकिशोर शर्मा की पुत्री हुई झूलन कुमारी भी पहुंची। दोनों पैर से दिव्यांग झूलन को शिविर में जाने के लिए काफी मशक्कत करनी पड़ी। उसके साथ अभिभावक के रूप में आए ग्रामीण सुशील कुमार ने इस पर काफी नाराजगी जाहिर की। सुशील ने बताया कि दिव्यांगों के साथ यह मानवीय व्यवहार नहीं है। गवई गांव निवासी राजीव कुमार ने कहा कि दिव्यांगों को सशक्त करने के लिए भले इस शिविर का आयोजन किया गया, परंतु दिव्यांगों के साथ इसमें जरा भी सहानुभूति नहीं दिखी। इस संबंध में पूछे जाने पर प्रखंड विकास पदाधिकारी अमित कुमार ने कहा कि ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार के समीक्षा बैठक में भाग लेने के लिए वे शेखपुरा में थे। समाज कल्याण विभाग के कर्मी को नीचे ही लगाने के लिए कहा गया था। शिविर में 118 दिव्यांग की जांच और निबंधन हुआ। इसमें 10 पैर से दिव्यांग थे। शुरू में पैर से दिव्यांग के लिए नीचे जांच की व्यवस्था की गई थी, बाद में जांचकर्ता ऊपर चले गए, इसी में यह दिक्कत हुआ। इस संबंध में पूछे जाने पर जिला पदाधिकारी आरिफ अहसन ने कहा कि यह दुर्भाग्यपूर्ण है और इस पूरे मामले की उनके द्वारा जांच कराई जाएगी।